हे फ्रेंड्स, देखिए हमारे यहाँ हमारे यहाँ क्या पूरे वर्ल्ड में ग्रीन एनर्जी का बहुत बड़ा एक पैमाने पर काम हो रहा है, जिसमें देखिए पहले तो सोलर एनर्जी और अब हाइड्रोजन एनर्जी पर काम हो रहा है, क्योंकि हाइड्रोजन एनर्जी जो है हमारी सोलर एनर्जी से भी बहुत सस्ते दाम पर हमें प्रोवाइड होती है और साथ ही साथ इसमें कोई पोल्यूशन भी नहीं है। तो इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए हमारी जो भारत सरकार है, हमारे पीएम हैं मोदी जी, इन्होंने देखिए उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए का इंसेंटिव स्कीम एक लॉन्च की है, जिससे जो हमारी कुछ कंपनियां हैं हाइड्रोजन में काम करने वाली, वो उनको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो देखेंगे, देखिए ऐसी कौन सी कंपनी है जिससे इसे फ़ायदा होगा, इस न्यूज़ से जिसको फ़ायदा होगा। देखिए यहाँ कैबिनेट ने कल अप्रूव कर दिया है उन्नीस हज़ार नौ सौ चौरानवे करोड़। तो देख लेते हैं कंपनी कौन सी है। लेकिन देखिए उससे पहले देख लीजिए आप कि जो उन्नीस हज़ार नौ सौ चौवालीस करोड़ है, इसमें से सत्रह हज़ार चार सौ नब्बे करोड़ तो साइट प्रोग्राम के लिए दिया है, साथ ही साथ चौदह सौ छियासठ करोड़ पायलट प्रोजेक्ट पर ये काम मतलब ये स्टार्ट होंगे और बहुत जल्दी काम होंगे ये। और 400 करोड़ रुपए जो दिया है वो आर एन डी के लिए और 388 करोड़ मिशन कंपोनेंट्स के लिए, जो कंपोनेंट्स होते हैं उसके लिए। तो आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं उसे देखिए, इस, इस जो ये लॉन्च हुआ है ये प्रोजेक्ट, इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस कंपनी को हमारी होने वाला है। देख लेते हैं कौन सी कंपनी है देखिए, और कामकाज और क्लाइंट भी इसके देखेंगे हम कौन सी कंपनी है और क्या कामकाज है और क्या इसके क्लाइंट हैं। चलिए देख लेते हैं। तो देखिए ये जो हमारी कंपनी है ये न्यूक्लियर पावर में काम करती है, साथ ही साथ स्पेस में भी काम करती है, डिफेंस में भी काम करती है। क्लीन एनर्जी, देखिए ये वाला सेगमेंट है जो हमारा हाइड्रोजन एनर्जी से रिलेटिव है, क्लीन एनर्जी, इसमें भी ये काम करती है और भी बहुत सारे इसके कामकाज हैं। तो इन फ्यूचर बहुत अच्छा ये कंपनी कर सकती है। देखिए देखिए इसके क्लाइंट देख लेते हैं। अगर न्यूक्लियर पावर में देखें तो आप देखेंगे डी ए ई और N P C I L, BARC, E C I L, ये कुछ क्लाइंट हैं इसके। अगर इसमें हमें स्पेस में देखें तो देखिए इसरो इसका क्लाइंट है, इसरो जैसे इसके क्लाइंट हैं तो आप खुद समझ सकते हैं कितनी बड़ी कंपनी होगी। एल पी एस सी है, ये क्लाइंट हैं इसके। साथ ही साथ डिफेंस में देखें तो देखिए जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो भी इसके क्लाइंट हैं, और ए डी ए है, साथ ही साथ भारत डायनेमिक, तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनी है। एच ए एल देखिए बहुत ही बड़ी बड़ी कंपनी इसकी क्लाइंट हैं, डी आर डी ओ भी इसका क्लाइंट है। और क्लीन एनर्जी में देखिए ये है एंड्रीज हाइड्रो ब्लूम एनर्जी, तो ये कंपनी है कुछ जो इसके क्लाइंट हैं। बहुत शानदार इसका क्लाइंट बेस हमें देखने को मिलता है कंपनी का।
कंपनी का आप नाम देख सकते हैं, नाम है एमटार टेक्नोलॉजी और सोलह सौ इक्यावन रुपये का करंट प्राइस है। दो परसेंट की बढ़त के साथ ये ट्रेड कर रहा है आज, क्योंकि इसके सेगमेंट में अच्छी न्यूज आई है तो ट्रेड तो करेगा ही। देखिए बहुत ही शानदार चीज़ें ये करती है कामकाज कंपनी, क्लीन एनर्जी में भी काम करती है। तो यहाँ आप देख लीजिए इसको, और देखिए इसके जो प्रोडक्ट हैं वो है हाइड्रोजन बॉक्सेज और इलेक्ट्रोलाइजर्स। तो जो इलेक्ट्रोलाइजर्स क्या होते हैं पता है? ये होते हैं जो हमारा पानी से हाइड्रोजन को अलग करते हैं, उसको बोला जाता है इलेक्ट्रोलाइजर। ये होता है इसका, ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। और देखिए ये जो हमारे इलेक्ट्रोलाइजर्स हैं ये क्या करते हैं, मीथेन फ्री हाइड्रोजन को ये प्रोड्यूस करते हैं। और देखिए यहाँ आप देख सकते हैं clean energy is a business to focus on for next five to ten year से एमटार। तो ये अगले पाँच से दस सालों के लिए जो हमारा एनर्जी सेक्टर है क्लीन एनर्जी, इसमें ये फोकस करेंगे एमटार टेक्नोलॉजी वाले। तो देखिए इन फ्यूचर जो है बहुत शानदार कंपनी हमें कामकाज करते हुए दिख सकती है, अच्छे टारगेट हमें ये दिख सकते हैं। तो दोस्तों अगर इन्वेस्ट आप करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट की कोई भी सलाह मेरी साइड से नहीं होती है, आप अपना एनालिसिस ज़रूर कर लें। लेकिन हाँ, मेरे हिसाब से तो अच्छी कंपनी है और बाकी आप अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कोई सलाह तो है नहीं, अपनी रिसर्च पर इसे इन्वेस्ट करें। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।